हेलो एवरीवन, राधे राधे। आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं मेरे पूरे परिवार की ओर से। आज के वीडियो में आप सभी के साथ शेयर करूंगी नवरात्रि की बिल्कुल सरल तरीके से पूजा करने की विधि। अगर आप घर से बाहर रहते हैं, आपके पास ज़्यादा सामान नहीं है, अगर आप स्टूडेंट हैं और चाहते हैं कि नवरात्रि में हम माता रानी की सेवा करें, पूजा करें, तो ये वीडियो जो है ना आप लोगों के लिए होने वाला है। बिना कलश स्थापना के मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि नवरात्रि की पूजा कैसे की जाती है। सबसे पहले आपको क्या करना है, चौकी के नीचे थोड़ा सा हल्दी से आप उस जगह को लीप लें। उसके बाद पटा या चौकी रखें, उसके ऊपर लाल कलर का कपड़ा बिछाएं। उसके बाद जो है ना आपको चावलों के छोटे छोटे पुंज रखकर जो है ना आसन देना है। आसन देना बहुत अनिवार्य होता है। यहाँ पर सरल पूजा विधि बता रही हूँ, उसने छोटे छोटे चावलों के पुंज मैंने यहाँ पर रख दिए हैं। आप चाहें तो अष्टदल कमल बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, आपकी मर्जी है। पूजा में दीपक जलाना अनिवार्य होता है, तो दीपक के लिए भी आपको आसन देना है। इसके बाद माता रानी की मूर्ति या तस्वीर जो भी आपके पास उपलब्ध है, ऐसा नहीं है कि हर बार नई मूर्ति लाई जाए। अगर आपके मंदिर में पहले से कोई पुरानी मूर्ति है जिनकी आप सालों से पूजा कर रहे हैं, उनकी पूजा भी आप कर सकते हैं। आप चाहें तो नई लाना चाहते हैं तो वो आपकी मर्जी है। यहाँ पर जो है ना माता रानी को विराजमान कर लीजिए। उसके बाद गौरी गणेश की पूजा करना अनिवार्य होता है। अगर आपके पास गौरी गणेश नहीं है तो हल्दी या सिपाड़ी के रूप में गौरी गणेश रखकर उनका पूजन करना अनिवार्य है। नवरात्रि के नौ दिनों में गौरी गणेश को माता रानी के बगल में ही विराजमान किया जाता है। तो हमने यहाँ पर गौरी गणेश को विराजमान कर लिया है। अब करेंगे हम पूजा करना शुरू। तो सबसे पहले पूजा में दीपक प्रज्वलित किया जाता है। जब तक मैं पूजा करूंगी तब तक इस दीपक को जो है ना जलते रहने दूंगी। अगर आप अखंड दीपक जलाना चाहते हैं तो नवरात्रि के नौ दिनों में अखंड दीपक जो है ना जलते रहना चाहिए। पहले दिन आपको दीपक प्रज्वलित करना होता है और नवरात्रि के नौ दिनों में वो दीपक जो है ना जलता रहता है, बुझना बिल्कुल भी नहीं चाहिए। इस बात का आप ध्यान रखें। अगर आप जलाने वाले हैं तो ध्यान से जलाइएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, दीपक प्रज्वलित करना है। दीपक का पूजन कर लीजिए और हाथ जोड़कर आप माता रानी से प्रार्थना कीजिएगा कि ये पूजा जो हम करने वाले हैं वो पूजा जो है ना हमारी निर्विघ्न जो है ना संपन्न हो, कोई भी बाधा कोई भी दिक्कत जो है ना इस पूजा में ना आए। नौ दिनों की पूजा है। कई बार ऐसा होता है कि हम बड़े मन से जो है ना पूजा की शुरुआत करते हैं, लेकिन वो पूजा का जो है ना संपूर्ण जो है ना नवरात्रि की नौ दिनों की पूजा नहीं हो पाती। तो ये भी एक माता रानी की कृपा होती है कि हमारी पूजा जो है ना निर्विघ्न संपन्न हो जाए। इसमें मैंने थोड़ा सा जल लिया है, थोड़ा सा जल आपको गौरी गणेश पर चढ़ाना है, उसके बाद माता रानी पर चढ़ाना है। बहुत ज़्यादा जल ना चढ़ाएँ, नहीं तो मिट्टी की मूर्ति है ख़राब हो जाएगी। तस्वीर पर भी आप ज़्यादा जल चढ़ाएंगे तो तस्वीर भी ख़राब हो जाती है। तो थोड़ा थोड़ा सा जल एक भाव के रूप में जो है ना आपको जल चढ़ाना है। उसके बाद माता के चरण धोए जाते हैं, क्योंकि पहली बार जब कोई मेहमान जब हमारे घर में आता है तो उसका जो है ना स्वागत के लिए, उसके सत्कार के लिए जो है ना उनके चरण धोए जाते हैं और चरणों में हमेशा अंगूठे धोए जाते हैं ताकि हमारे घर जो है ना एकदम पवित्र हो जाए, उनकी कृपा जो है ना हमारे घर पर बरसती रहे। और इस जो स्नान का जो जल है, उनके चरणों का जो जल है उसे जो है ना पूरे घर में छिड़क दिया जाता है। कच्चे दूध से जो है ना चरण धोए जाते हैं। इसके बाद मैंने माता रानी के लिए जो चुन्नी लेकर आए हैं वो चुन्नी उड़ा दीजिए। अगर चुन्नी नहीं मिल पा रही है तो आप कलावा रूपी वस्त्र अर्पित कर दीजिए कर दीजिएगा। उसके बाद गौरी गणेश पर भी आपको कलावा रूपी वस्त्र अर्पित करना है। जनेऊ गणेश जी पर आपको ज़रूर चढ़ाना है। पहले दिन चढ़ा दीजिएगा, उसके बाद बार बार रोज़ रोज़ जनेऊ बदलने की आवश्यकता नहीं होती है। इसके बाद जो है ना आपको तिलक करना है, तो गणेश जी पर हमने चंदन का तिलक कर दिया है और जो गौरी माता है उन पर रोली का तिलक किया है। माता रानी पर हमने रोली का टीका कर दिया है। उसके बाद शेर पर भी आपको टीका करना है, चंदन लगाना है, चावल चढ़ाने हैं। तो इस तरह से जो है ना माता रानी का पूजन किया जाता है। सुबह के समय जो है ना आप पूजन कर सकते हैं। अगर आप मुहूर्त पूछें तो बारह बजे जो है ना अविजित मुहूर्त जिसे बोला जाता है वो होता है, तो इस समय जो है ना आप पूजा कर सकते हैं नवरात्रि के पहले दिन। फिर जो है ना डेली आप सुबह पूजा कीजिए, क्योंकि कहते हैं कि जो शुरुआत अच्छी होती है तो अंत भी जो है ना उसका बहुत अच्छा होता है। तो इसके बाद जो है ना आपको इत्र लगाना है। इत्र आप अपने पसंद का लगा सकते हैं, जो भी खुशबू आपको पसंद हो। काफ़ी सारे लोग पूछते हैं दीदी कौन सा इत्र अच्छा होता है, तो देखिए जो आपको पसंद हो, हर इंसान की पसंद अपनी अपनी होती है, तो जो आपको पसंद है वो आपकी माँ को पसंद है, तो बस वो इत्र आप लगा सकते हैं। इसके बाद सुहाग का सामान चढ़ाना है। छोटा सा पैकेट आपको सुहाग का मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। तो सरल पूजा विधि है, इसलिए सरल सरल चीज़ें आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ। सुहाग का सामान अर्पित कर दिया है, फूल चढ़ा दीजिएगा। माला अगर मिल जाती है तो अच्छी बात है, माला चढ़ा दीजिएगा। लाल फूल माता रानी को बहुत प्रिय होते हैं, अगर मिल जाते हैं तो ज़रूर चढ़ाइएगा। इसके बाद अनार का भोग जो है ना माता रानी को विशेष रूप से लगाया जाता है। अगर आपको अनार मिल जाते हैं तो एक दिन नवरात्रि के नौ दिन में किसी भी एक दिन जो है ना अनार का भोग लगा सकते हैं। किशमिश, कटी हुई मिश्री, बतासे और तरह तरह के भोग जो है ना माता रानी को बनाकर आप खिलाइए। क्योंकि जो मेहमान, अगर कोई भी मेहमान हो, मैं एक उदाहरण दे रही हूँ, कोई मेहमान जब आपके घर में आता है, आप उनकी अच्छे से खातिरदारी करते हैं, अच्छे से उनकी सेवा करते हैं, तो वो मेहमान जो है ना खुशी खुशी आपके घर से जो है ना आशीर्वाद देकर आपके घर से विदा होता है। तो बस वही भाव से जो है ना आपको माता रानी की सेवा करनी है। पूजा में कोई कमी पेशी रह जाती है, कोई चीज़ अगर नहीं हो पा रही है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन पूरे मन से बस उनकी सेवा कीजिए। सूखी रोटी भी अगर किसी को प्रेम से हम खिला देते हैं ना तो उसमें भी अलग खुशी जो है ना हमें मिलती है। एक फूल ले लिया है, उसमें मैंने थोड़ा सा अबरक लगा लगाया, थोड़ी सी गुलाल लगाया, थोड़ा सा सिंदूर लगाया और थोड़ी सी कुमकुम यानी रोली लगाकर माता रानी के चरणों में इस तरह से चढ़ा दी। उसके बाद की मैंने आरती और ये होती है माता रानी की सबसे सरल पूजा विधि विदाउट कलश स्थापना के। वैसे तो देखिए कलश स्थापना करना ज़रूरी होता है अगर आप पूरी विधि विधान कर रहे हैं, लेकिन जो लोग इतने ज़्यादा बिजी हैं, बहुत ज़्यादा नियम अपने घर में नहीं कर पा रहे हैं, वो इस तरह से जो है ना माता रानी की पूजा कर सकते हैं। इसके बाद आपको जल का अर्घ देना है। जय श्री राधे मित्रों, राधे राधे। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उसे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। कहीं कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो आप मुझे पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में वहाँ पर मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं आपको समय पर रिप्लाई देने की जो है ना पूरी कोशिश करूँगी। तो इस तरह से जो है ना नवरात्रि के नौ दिनों में और प्रथम दिन जो है ना इस तरह से पूजा की जाती है। जय श्री राधे मित्रों, जय माता दी, राधे राधे।